एक बार एक बूरी मा को उसके बेटे ने एक व्रिधा आश्रम में ले जाकर छोड़ा। इस मा का ये वही एक लोता बेटा था जिसके लिए इस मा ने जीवन भर संगर्श किया। इस बेटे के लिए वो सब कुछ किया जो एक मा को करना चाहिए ही या मा कर सकती हैं। और आज भी अपने बेटे को किसी भी तरह की परेशानी ना हो इसलिए आश्रम में रहने के लिए भी तयार हो गई। व्रिधा आश्रम में रह रही मा हमेशा अपने बेटे को याद करती मगर बेटा केवल साल में एक बार उसको मिलने जाता या फिर फोन पर बात कर लेता कई साल बीट गए, व्रिधा आश्रम से बेटे को एक दिन फोन आया उन्होंने कहा बेटा जल्दी से आश्रम आके अपनी मां से मिल लो वो बहुत सीरियस है बेटा जब अपनी बीमार मां के पास पहुचा तब वह अपनी आखिरी सांसे गिन रही थी बेटे ने अपनी मां से उसकी आखिरी इच्छा पूचते हुए कहा, मा में तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ बताओ मा ने कहा, बेटा इस आश्रम में गर्मी और मच्छर बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर कुछ पनके लगवा देना फ्रीज ना होने की बजह से यहाँ पर हम बूरों को कई बार भूखे पेठी सोना पड़ता है क्योंकि किसी ने दिया हुआ खाना खराब होने से नहीं बचा पाते तो इस आश्रम के लिए एक दो फ्रिज भी खरीद कर दे देना बेटे ने अपनी मा की सारी बात सुनी और अपनी मा से पूछा आपने इतने साल यहाँ पर निकाल दिये पर आपने कभी भी यह बाते मुझसे नहीं कहीं और अब जब आपके पास टाइम नहीं बचा है तब आप यह सब कह रही है ऐसा क्यों मा ने बेटे को जवाब देते हुए कहा, बेटा मैंने गर्मी, भूख और पीडा सहन कर ली लेकिन मुझे पता है जब तेरे बच्चे तुझे यहाँ पर छोड़ कर जाएंगे तब तु यह सब सहन नहीं कर पाएगा इसलिए तेरी सुविधा के लिए मैं तुझे यह सब सही व्यवहार करना पड़ेगा